रामप्पा मंदिर Telangana राज्य में Warangal शहर के पास पालममेट गांव में स्थित है। रामप्पा मंदिर का और एक नाम रामलिंगेश्वर मंदिर के नाम से भी वह प्रसिद्ध है। यह शायद दुनिया का अकेला ऐसा मंदिर होगा जिसका नाम उसमें स्थित भगवान के नाम पर न होकर मंदिर बनाने वाले शिल्पकार रामप्पा के नाम पर रखा गया। 800 साल से भी अधिक पुराने रामप्पा मंदिर में कई अनोखे रोचक रहस्य छुपे हैं, जैसे कि ये मंदिर कई भूकंप आने के बावजूद आज भी वैसे ही कैसे खड़ा है, जबकि उस काल के कितने ही मंदिर खंडहर हो चुके हैं। मंदिर में बनी स्त्री मूर्तियां आपको आश्चर्यचकित कर देगी। काले ग्रेनाइट जैसे कठोर पत्थर से बने होने के बावजूद मूर्तियों में ऐसे गजब की चमक, महीन काम और कलात्मकता अद्भुत है। क्या आपको लगता है कि प्राचीन काल में भी ज्ञान के अलावा फैशन जैसे कलात्मक विषय पर भी कुछ खोज हुई होगी? इस बात के असंख्य प्रमाण भरे पड़े हैं कि प्राचीन काल में भारत का science, maths, medical knowledge top class का था, लेकिन फैशन, इस बात का भी प्रमाण है कि प्राचीन भारतीय फैशन के क्षेत्र में भी बड़े क्रांतिकारी थे। रामप्पा मंदिर में औरतों के कई स्कल्पचर बने हुए हैं। इस स्त्री मूर्तियों को मदनिका कहा गया है। इस दिखाए गए फोटो में से सबसे राइट साइड वाली मूर्ति को दल मदनिका कहा जाता है। आप इसे गौर से देखें, क्या आपने कुछ खास बात देखी? मूर्ति के पैरों की तरफ देखिए। अब देखिए हाई हील्स यानी ऊंचे एड़ी के फुटवेयर। मदनिका के हाई हील्स की डिजाइन में हील्स के साथ ही पंजे के अगले हिस्से भी ऊंचे बनाए गए हैं, जैसा कि आजकल प्लेटफॉर्म हील्स वाले सैंडल्स में होते हैं। इसका मतलब शायद उस समय के लोग सिर्फ हाई हील्स पहनने के नुकसान भी जानते रहे हो। इस मूर्ति के आधार पर यह कहा जा सकता है कि सैकड़ों साल पहले भी आज की तरह हाई हील्स वाले चप्पल सैंडल जरूर भारतीय फैशन में रहे होंगे। हम भारतीय तो मॉडर्न फैशन के भी जनक थे। काकतीय वंश के राजा गणपति देव के एक सेनापति रेचल रुद्र ने सन 1213 में यह शिव मंदिर बनवाया था। वो चाहते थे कि ऐसा दिव्य मंदिर बने जो कि कई सदियों तक मजबूत खड़ा रहे और वास्तुशिल्प में भी अनोखा हो। शिल्पी रामप्पा ने अपने अद्भुत कौशल और मेहनत से ऐसा सुंदर मंदिर बनाया कि रेचल रुद्र ने प्रसन्न होकर उसी के नाम पर मंदिर का नाम रख दिया। यह मंदिर लाल बलुई पत्थर से बना है और मूर्तियां काले ग्रेनाइट स्टोन से बनी है। ये मंदिर खास जिस पत्थर से बना है वो देखने में सामान्य लगता है, लेकिन बहुत अनोखा है। यह पत्थर कठोर तो है लेकिन वजन में काफी हल्के है। यहाँ तक कि पानी में डालने पर पत्थर डूबते नहीं है। मंदिर की छत इसी पत्थर से बनी हुई है, जिसकी वजह से आज भी यह मंदिर सदियों से स्थिर खड़ा है। रामप्पा मंदिर जमीन से 6 फुट ऊंचे बने प्लेटफॉर्म पर बनाया गया है। 17वीं शताब्दी में इस क्षेत्र में एक बड़ा भूकंप आया था, जिसकी वजह से मंदिर की जमीन कहीं-कहीं पर ऊंची नीची हो गई है, लेकिन बाकी मंदिर और मंदिर के सामने बनी नंदी की विशाल मूर्ति पर कोई असर नहीं हुआ। प्रसिद्ध खोजी यात्री MarcoPolo ने अपनी भारत यात्रा के दौरान जब इस मंदिर को देखा तो इसे मंदिरों की आकाशगंगा में सबसे चमकदार तारा कहा। युद्ध और विदेशी आक्रमणों को झेलने और उचित देखभाल के बिना भी ये रामप्पा मंदिर हमारे महान अतीत की ठोस मिसाल बना खड़ा है।
चलो जल्द ही मिलते हैं नए वीडियो के साथ Global Encyclopedia में।